अस्सी दिन में सत्रह हजार कांग्रेसी भाजपा में, पूर्व मंत्री Narottam का दावा, होली के बाद एक लाख और आएंगे, गिनीज बुक में दर्ज कराएंगे रिकॉर्ड। नमस्कार, आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर।
आप देख रहे हैं the khabardar news. ये न्यूज चैनल नहीं, आपकी आवाज है। आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना झुका सकता है। हम करते हैं सबको खबरदार।
इक्कीस मार्च दो हज़ार चौबीस को छिंदवाड़ा के Congress नेता और पूर्व मंत्री दीपक सक्सेना ने पचास साल पुरानी पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। छिंदवाड़ा में कमलनाथ के बाद दूसरे सबसे पावरफुल नेताओं में दीपक सक्सेना का नाम लिया जाता है। दीपक सक्सेना ने BJP ज्वाइन नहीं की है, लेकिन उनके बेटे अजय सक्सेना ने दल बदल के साथ भोपाल पहुंचकर भाजपा दफ्तर में भगवा दुपट्टा ओढ़ लिया। उनके साथ पूर्व मंत्री तेजीलाल सरेआम ने भी BJP ज्वाइन कर ली है। BJP का दावा है कि मध्य प्रदेश में पिछले अस्सी दिनों में सत्रह हजार कांग्रेसी पार्टी में शामिल हुए हैं, यानी इस हिसाब से देखें तो रोजाना दो सौ कार्यकर्ताओं ने Congress छोड़ी है। अब BJP का दावा है कि होली के बाद एक बड़ा अभियान देखने को मिलेगा और एक नया रिकॉर्ड बनेगा। यह दल बदल मुहिम से किन जिलों में Congress को सबसे ज्यादा नुकसान हुआ? Narottam मिश्रा बोले, एक लाख कांग्रेसियों को BJP में शामिल कराएंगे। इस समय एमपी की राजनीति की बयार बदल रही है। BJP का दावा है कि पूर्व केंद्रीय मंत्री सुरेश पचौरी सहित छह पूर्व विधायक, एक महापौर, दो सौ पांच पार्षद और सरपंच और पाँच सौ पूर्व जनप्रतिनिधियों सहित सत्रह हजार कांग्रेसी BJP ज्वाइन कर चुके हैं। BJP के न्यू ज्वाइनिंग टोली के संयोजक पूर्व गृह मंत्री Narottam मिश्रा कहते हैं कि रिकॉर्ड तो बन चुका है, चुनाव तक हम सत्तर हजार से एक लाख कांग्रेसियों को BJP ज्वाइन कराएंगे। यदि गिनीज बुक में ऐसे रिकॉर्ड का प्रावधान है तो हमारी तैयारी पूरी है। पचास साल से कमलनाथ के सबसे भरोसेमंद दीपक सक्सेना ने Congress से इस्तीफा दे दिया है। बेटे अजय ने BJP ज्वाइन कर ली है। दो हज़ार अठारह में Congress सत्ता में आई थी और कमलनाथ को मुख्यमंत्री बनाया गया था, तब वे विधानसभा सदस्य नहीं थे। उनके लिए प्रोटेम स्पीकर रहे दीपक सक्सेना ने फरवरी दो हज़ार उन्नीस में पद से इस्तीफा देकर छिंदवाड़ा विधानसभा सीट खाली की थी। इसके बाद उपचुनाव जीतकर कमलनाथ विधायक बने थे। उस समय कयास लगाए जा रहे थे कि कमलनाथ के लोकसभा से इस्तीफा देने के बाद दीपक सक्सेना यहां से चुनाव लड़ेंगे, लेकिन कमलनाथ ने अपने बेटे नकुलनाथ को मैदान में उतारा। दीपक सक्सेना तभी से Congress में अपने आप को उपेक्षित महसूस कर रहे थे। दीपक के बेटे अजय सक्सेना कहते हैं कि नकुलनाथ के सांसद बनने के बाद छिंदवाड़ा में पार्टी की कार्यप्रणाली बदल गई है। मैंने अपनी नाराजगी कमलनाथ जी को बता दी थी। कमलनाथ हमारे पिता के समान हैं। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.